bachi hui dal या फिर सब्ज़ी बिल्कुल भी ना वेस्ट हो, उससे जानने के लिए आप मेरी वीडियो एंड तक देखना। इसमें मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ। अब यहाँ पे ये दाल मखनी है जो बच गई थी और देखने में भी अजीब सी लग रही है। कोई भी घर पे इसे खाना नहीं चाहता, लेकिन इसे यूज़ करके एक बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाएंगे जिसे बनाने में आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे। इसके अलावा मेरी वीडियो आप लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं ये भी बताने वाली हूँ कि अगर दाल नहीं बल्कि कोई सब्ज़ी जैसे कि आलू गोभी है, गवार फली है, मेथी है, अगर वो बच जाए तो उसे भी आप क्या कर सकते हैं। तो पहले दाल का देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने क्या किया है, थोड़ा सा आटा ले लिया है और आटे में हम डाल रहे हैं थोड़े से कटे हुए प्याज। यहाँ पे कड़ी पत्ता डाला है, आप धनिया या फिर कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। इसी के साथ कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपको अदरक की स्वाद पसंद है तो बारीक कटी हुई आप वो भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। अब ये सारी तो बेसिक चीज़ें हैं, घर पे हमेशा अवेलेबल होती हैं, बस कट करके आपको थोड़ा-थोड़ा डालना है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और साथ में लाल मिर्च का पाउडर। अगर आपको तीखा पसंद है थोड़ा सा गरम मसाला डाल लें, ज़ीरा डाल लें, अजवाइन क्रश करके डाल सकते हैं और चाहें तो आप इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने लास्ट में जो ऐड किया है वो है आधा चम्मच बेसन। अगर आपके पास नहीं है या फिर आप नहीं डालना चाहते तो उसके बगैर भी काम चल सकता है। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने और अब इस सूखे आटे को हम गूंदेंगे, लेकिन पानी की हेल्प से नहीं बल्कि उस दाल की हेल्प से जो बची हुई है। मैंने यहाँ पे दाल मखनी यूज़ की है। आप पीली दाल, काली दाल, मसूर, मूंग, जो दाल चाहें वो इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी डाली है, कलर अच्छा आता है इसलिए। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ दाल ही नहीं, कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी है, आ, समझ लीजिए आपने चने बनाए हैं, छोले बनाए हैं या राजमा है या फिर आपके पास बची हुई कढ़ी है, तो उसके पानी को भी, उसकी ग्रेवी को भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। चने आप चाहें तो साइड कर दें या फिर उसे भी पीस कर किसी ग्राइंडर में पीस कर बारीक पेस्ट बनाकर उसे भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम इसी तरीके से मिक्स करेंगे और अगर पानी कम पड़ता है, सूखा है, तो आप इसमें पानी डालकर इसे अच्छी तरीके से नॉर्मल आटे की तरह गूंद लें। अब ये तो हो गया कि दाल, सब्ज़ी, ग्रेवी वाली सब्ज़ी, कढ़ी वगैरह के लिए। आपकी अगर कोई सूखी सब्ज़ी है जैसे कि गवार फली है, मेथी है, गोभी है, आ, कोई भी सब्ज़ी है, समझ लीजिए कि बैंगन की, आलू बैंगन की सब्ज़ी है, तो उसे आप क्या कर सकते हैं, किसी क्रशर से क्रश करके या फिर मिक्सर में थोड़ा सा उसे दरदरा सा पीस के उससे भी आप आटा गूंद सकते हैं। अगर वो भी आपको नहीं करना है तो वीडियो में बताती हूँ कि आप सूखी सब्ज़ी के साथ और क्या कर सकते हैं। चलिए, हमारा आटा बिल्कुल लग गया है, इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं, इसे एक बार फिर से अच्छी तरीके से मल लेंगे और उसके बाद हम इसके पेड़े बनाकर इसके मस्त से पराठे बनाएंगे। साथ साथ में आप वो भी देखते रहें। और हाँ, मैं आपको बता रही थी कि अगर कोई और सब्ज़ी बची हो तो उसका क्या कर सकते हैं। अगर आपको उसे क्रश नहीं करना है तो हल्का हल्का चम्मच से मसल लें उन सब्जियों को। उसमें आप प्याज वगैरह कट करके डाल सकते हो, ऊपर से हरी मिर्च डाल सकते हैं। एक अच्छा सा मिक्सचर तैयार कर लें और हम उसके जैसे स्टफ़ पराठे बनाते हैं मूली के, आलू के, आप चाहें तो वैसे स्टफ़ करके पराठे बना सकते हैं। मतलब सादे आटे को गूंदना है आपको, उसके पेड़े करने हैं, उसमें भर के आप उस सब्ज़ी को यूज़ कर सकते हैं। अगर ऐसा है कि आपकी सब्ज़ी बहुत गीली है तो स्टफ़ पराठे तो बनेंगे नहीं क्योंकि वो फटेंगे, तो ऐसे में आप उस सब्ज़ी के सैंडविच बना सकते हैं। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया तो ज़रूर ट्राई करें। मेरे घर पे जो भी सब्ज़ी बचती है या तो इस तरीके से आटे के अंदर ही गूंद लेती हूँ या फिर उसे मैं पराठे बनाने में यूज़ करती हूँ, मतलब कि सादे आटे के साथ स्टफ़ करके पराठा बना लेती हूँ। और अगर सब्ज़ी थोड़ी गीली है, पराठे नहीं बन सकते हैं, तो ब्रेड के अंदर उसके डाल के उसे तवे में अच्छी तरीके से टोस्ट करके खाती हूँ। इतने टेस्टी लगते हैं वो वाले सैंडविच कि सब खुद बोलते हैं मेरे घर पे कि मम्मी आप थोड़ी सी सब्ज़ी बचाना, हमें वो सैंडविच खाना है। तो आप ये सारी चीज़ें ट्राई करें। अब फ़िलहाल इस आटे को मैंने क्या किया है, बस नॉर्मली जैसे हम चपातियाँ बेलते हैं, रोटियाँ बेलते हैं, वैसे मैंने बेल लिया, बस थोड़ा सा मोटा रखना है रोटी से क्योंकि ये पराठा है। और उसके बाद में हमें इसे रोस्ट कर लेना है नॉर्मल पराठे की तरह। आप घी, बटर, मक्खन जो आपको पसंद है वो लगा सकते हैं या फिर सादा तेल के साथ भी इसे इस तरीके से रोस्ट कर सकते हैं। जब दोनों तरफ से गोल्डन हो जाए तब आपका ये पराठा बिल्कुल ही रेडी है। अब आप इसे मक्खन के साथ, दही के साथ या फिर अचार के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ, जैसे आपको पसंद है, चाय के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये टेस्टी क्यों लगता है? क्योंकि जो आपने इतनी मेहनत से सब्जी या फिर जो दाल बनाई थी जिसमें ऐसे मस्त मस्त वाले तड़के लगाए थे, क्योंकि वो बासी हो गई थी, उसे कोई नहीं खा रहा था, तो उसका बहुत ही बेहतरीन टेस्ट जब इस आटे में आता है ना, तो सब लोग उंगलियाँ चाटते रह जाते हैं। अगर आपको यकीन नहीं है तो मेरे इन सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को आप आजमा कर देखें। और इस तरीके की बहुत ही यूज़फुल वीडियोज़ मैं अपने चैनल पर हमेशा बनाते रहती हूँ। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लें ताकि आप फ्यूचर में भी इस तरीके के मेरे वीडियोस बिल्कुल भी मिस ना करें।